Hello friends and my student pharmaceutical analysis BP one zero two T के इस वीडियो में हम लोग redox titration में उसके एक type titration involving ceric ammonium वो सल्फेट या वो cerimetry के बारे में डिटेल में बात करेंगे। इस वीडियो में हम लोग इसके इंट्रोडक्शन के बारे में बात करेंगे, preparation and standardization of ceric ammonium वो सल्फेट के बारे में बात करेंगे और इस वीडियो के लास्ट में हम लोग जो हमारा है यहाँ पे cerimetry उसको उपयोग करके किस तरह से आयरन का यहाँ पे हम लोग डिटर्मिनेशन कर सकते हैं उसके बारे में डिटेल में बात करेंगे। मेरा नाम है डॉक्टर महेंद्र सिंह। तो चलिए शुरू करते हैं। तो अगर हम लोग यहाँ पे Titration Involving Ceric Ammonium Sulphate के बारे में बात करते हैं तो इसको हम लोग यहाँ पे वो सेरोमेट्रिक्स के नाम से भी इंडिकेट करते हैं। तो अगर हम लोग इस प्लेस पे इसके बारे में बात करते हैं तो सबसे पहले हम लोग इसके यहाँ पे इंट्रोडक्शन के बारे में बात कर लेते हैं। तो जो हमारा यहाँ पे होता है Ceric अमोनियम वो सल्फेट होता है, ये एक प्रकार का हमारा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है। तो इसके एक तरह से पहले का वीडियो में हम लोगों ने बात किया था कि हमारे ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हमारे वो सब्सटेंस होते हैं जो कि इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करते हैं, उनको हम लोग ऑक्सीडाइजिंग यहाँ पे एजेंट कहते हैं। तो इस कंडीशन में जो हमारा होता है Ceric अमोनियम वो सल्फेट होता है, ये इलेक्ट्रॉन को यहाँ पे एक्सेप्ट करता है, इसके कारण हम लोग इसको यहाँ पे ऑक्सीडाइजिंग एजेंट सिंपली हम लोग यहाँ पे कहते हैं। तो जो हमारा यहाँ पे होता है वो सीरियम, ये इस प्लेस पे हमें हम कह सकते हैं प्लस फोर और जो प्लस थ्री के ऑक्सीडेशन स्टेट में हमें एग्जिस्ट होता हुआ देखने को प्राप्त होता है। ये इस प्लेस पे हम कह सकते हैं वो सी फोर प्लस या सी ई वो थ्री प्लस की स्टेट में ऑक्सीडेशन स्टेट में हमें देखने को प्राप्त होता है। तो आगे हम लोग इसके बारे में बात करेंगे तो कॉन्सेप्ट आप लोगों को यहाँ पे और क्लियर होगा। तो जो हमारा यहाँ पे होता है वो सीरियम, उसका जो हमारा साल्ट का होता है वो सोल्यूशन होता है, उसका जो कलर है हमें इंटेंसली यहाँ पे येलो कलर का देखने को प्राप्त होता है। तो इस कंडीशन में हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं कि जो यहाँ पे हमारा वो सीरियम का साल्ट का हमारा सोल्यूशन होता है वो हमारे Titration में एज ए सेल्फ इंडिकेटर यहाँ पे एक्ट करता है, क्योंकि एक इसका यहाँ पे कलर हमें इंटेंस कलर का देखने को प्राप्त होता है और जब ये यहाँ पे रिड्यूस होता है तो उस कंडीशन में ये हमें फिर एंड पॉइंट पे कलरलेस देखने को प्राप्त होता है। इसकी वजह से इसको हम लोग यहाँ पे एज ए कह सकते हैं सेल्फ इंडिकेटर भी हम लोग इसको यहाँ पे उपयोग करते हैं। तो अगर हम लोग यहाँ पे जो है Ceric Ammonium Sulphate उसके बारे में बात करते हैं तो ये हमारा एक प्रकार का पावरफुल ऑक्सीडेंट होता है और ये जब यहाँ पे होता है वो है वो रिड्यूस होता है तो उस कंडीशन में इसका जो हमारा होता है इंटेंस एक तरह से येलो यहाँ पे कलर होता है, वो जो कि हमारे जो होते हैं यहाँ पे C E four plus ions है, उनके कारण हमें इसका एक यहाँ पे हम कह सकते हैं कि येलो इंटेंस कलर देखने को प्राप्त होता है। और जब ये यहाँ पे रिड्यूस होता है तो इस कंडीशन में हमें यहाँ पे इसका C E three plus ion देखने को प्राप्त होता है, जो कि यहाँ पे हमें कलरलेस होते हुए देखने को प्राप्त होता है। इसीलिए हम लोग इसको यहाँ पे एज ए सेल्फ इंडिकेटर भी उपयोग करते हैं। तो अगर हम लोग यहाँ पे रिएक्शन के बारे में बात करते हैं तो जो यहाँ पे हमारा होता है सी ई, यहाँ पे हमारा फोर प्लस है, वो जब यहाँ पे इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करता है तो ये यहाँ पे क्या फॉर्म करता है, ये फॉर्म करता है, सी ई थ्री प्लस को यहाँ पे फॉर्म करता है। तो इस कंडीशन में ये जो हमारा आयन है ये हमें यहाँ पे इंटेंस एक तरह से येलो कलर का देखने को प्राप्त होता है और जब ये यहाँ पे रिड्यूस होता है तो ये फिर यहाँ पे हमें कलरलेस होता हुआ देखने को प्राप्त होता है। तो इस कंडीशन में अगर हम लोग यहाँ पे जो होता है Ceric Ammonium Sulphate उसके बारे में बात करते हैं तो इसको हम लोग अधिकतर उपयोग करते हैं एसिडिक जो हमारे सॉल्यूशंस होते हैं उनके साथ में हम लोग इसको यहाँ पे उपयोग करते हैं। वो क्योंकि अगर जो हमारा होगा वहाँ पे सोल्यूशन वो अगर न्यूट्रल होगा या हल्का सा वो वहाँ पे बेसिक होगा तो उस कंडीशन में जो हमारा वहाँ पे सेरिक है वो हमें वहाँ पे वो सेरिक हाइड्रोक्साइड के फॉर्म में प्रेसिपिटेट होते हुए देखने को प्राप्त होगा। तो इसलिए ये जो हमारा Titration होता है इसको हम लोग यहाँ पे एसिडिक जो इन्वायरमेंट है उसमें करना प्रेफर करते हैं। तो जो यहाँ पे हमारा Ceric अमोनियम वो सल्फेट है, अगर हम लोग उसको यहाँ पे जो होता है के एम एन ओ फोर है जो कि एक यहाँ पे ऑक्सीडेंट होता है, उसके अगर उससे अगर हम लोग यहाँ पे इसको कंपेयर करते हैं तो जो हमारा Ceric अमोनियम वो सल्फेट है ये हमारा जो है के एम एन ओ फोर उसके कंपेरिजन में एक अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट यहाँ पे होता है। वो क्योंकि जो हमारा होता है के एम एन ओ फोर उसका जो हमारा कलर है वो काफ़ी इंटेंस होता है, जिसके कारण कि जो हमारा वहाँ पे ब्यूरेट की एक तरह से वो रीडिंग है उसको भी हमें वहाँ पे एक तरह से मेज़र करने में काफ़ी दिक्कत होती है। बट अगर हम लोग यहाँ पे यूज़ करते हैं Ceric अमोनियम वो सल्फेट को यूज़ करते हैं तो ये काफ़ी स्टेबल भी होता है और इसमें हमें इस प्रकार की कोई भी दिक्कत देखने को प्राप्त नहीं होती है। अब हम लोग यहाँ पे बात कर लेते हैं about the preparation of 0.1 M ceric ammonium sulphate के बारे में। तो जो हमारा यहाँ पे होता है Ceric अमोनियम हमारा वो सल्फेट है उसका 0.1 जो मोलर हमारा होता है सोल्यूशन उसको हम लोग किस तरह से प्रिपेयर करते हैं अगर उसके बारे में बात करते हैं तो जो हमारा यहाँ पे होता है Ceric अमोनियम वो सल्फेट है उसका हम लोग अप्रॉक्सीमेटली 65 ग्राम यहाँ पे एक्यूरेटली वेट कर लेते हैं। फिर हम लोग इसको यहाँ पे ट्रांसफ़र करते हैं एक ऐसे यहाँ पे एक तरह से बीकर में जिसके अंदर हमारा होता है 30 एम एल जो सल्फ्यूरिक एसिड है वो होता है एसिडिक जो इन्वायरमेंट है उसको यहाँ पे क्रिएट करने के लिए, और इसके अंदर यहाँ पे होता है अप्रॉक्सीमेटली 500 एम एल हमारा जो वाटर है वो होता है, और उसके अंदर हम लोग इसको अच्छे से यहाँ पे डिजॉल्व कर देते हैं और उसके लिए हम लोग इसको यहाँ पे एक तरह से जेंटली हीट करते हैं। तो इस कंडीशन में जब हमारा जो होता है Ceric Ammonium Sulphate वो कम्प्लीटली यहाँ पे डिज़ोल्व हो जाता है तो उसके बाद में फिर हम लोग इसको यहाँ पे कूल कर लेते हैं और फिर इसको अच्छे से हम लोग यहाँ पे फिल्टर कर लेते हैं। तो इसके बाद में अब हम लोग क्या करते हैं कि इस ये जो हमारा यहाँ पे फॉर्म होता है एक तरह से सोल्यूशन उसको हम लोग यहाँ पे डाइल्यूट करते हैं up to the thousand M L with the water. तो आसान तरीके से कहें कि हमने इस प्लेस पे क्या किया, सबसे पहले 65 ग्राम Ceric अमोनियम जो सल्फेट है हमने उसको लिया, और एक हमने वहाँ पे लिया एक तरह से बीकर लिया जिसमें हमारा था वहाँ पे 30 एम एल था सल्फ्यूरिक एसिड और 500 एम एल उसके अंदर एक तरह से वाटर था, उसके अंदर उसको हमने वहाँ पे ट्रांसफ़र किया, हल्का सा हीट किया और उसमें हमने उसको जो हमारा Ceric Ammonium Sulphate है उसको अच्छे से डिज़ोल्व कर लिया। जब वो वहाँ पे डिज़ोल्व हो गया तो उसको हमने एक बार कूल कर लिया और फिर उसको हमने वहाँ पे फ़िल्टर कर लिया। जब हमने उसको वहाँ पे फ़िल्टर कर लिया तब हमने उसका हम कह सकते हैं कि जो वाटर है उसको उपयोग करके उसका वॉल्यूम हमने 1000 एम एल तक वहाँ पे कर लिया, एक तरह से मेकअप कर लिया। तो इस तरीके से हमारा यहाँ पे 0.1 M Ceric Ammonium Sulphate का जो सोल्यूशन है वो यहाँ पे हमारा प्रिपेयर हो गया। तो इस प्लेस पे जो हमारा होता है Ceric Ammonium Sulphate है, ये एक प्रकार का हमारा सेकेंडरी स्टैंडर्ड होता है। तो अब जब हमने इसका 0.1 एम यहाँ पे प्रिपेयर कर लिया है, अब हम लोग इसका यहाँ पे स्टैंडर्डाइजेशन करेंगे। तो अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं अबाउट the Ceric ammonium वो सल्फेट के बारे में, तो इसका जो हमारा स्टैंडर्डाइजेशन है उसके लिए हम लोग काफ़ी सारे रिएजेंट को यहाँ पे उपयोग कर सकते हैं। इसमें हमारा सबसे पहला है आर्सेनिक, जो हमारा ट्राईऑक्साइड होता है उससे हम लोग इसका स्टैंडर्डाइजेशन यहाँ पे करते हैं। जो हमारा वो सोडियम आर्सेनाइट होता है, हमारा एक तरह से पोटेशियम यहाँ पे फेरो जो साइनाइड है, और हमारा होता है यहाँ पे फेरस अमोनियम वो सल्फेट होता है, आयरन होता है। इन सबसे हम लोग Ceric Ammonium Sulphate का यहाँ पे स्टैंडर्डाइजेशन आसानी से कर सकते हैं। बट यहाँ पे हम लोग बात करेंगे कि आर्सेनिक ट्राईऑक्साइड को उपयोग करके किस तरह से हम लोग यहाँ पे Ceric Ammonium Sulphate के सोल्यूशन का यहाँ पे स्टैंडर्डाइजेशन करते हैं। तो अब हम लोग इसके यहाँ पे प्रोसीजर के बारे में बात कर लेते हैं। तो इसमें हम लोग अप्रॉक्सीमेटली यहाँ पे लेते हैं 1.2365 ग्राम आर्सेनिक जो ट्राईऑक्साइड है उसको एक्यूरेटली यहाँ पे वेट कर लेते हैं। और फिर हम लोग यहाँ पे एक तरह का हम कह सकते हैं बीकर लेते हैं जिसके की अंदर यहाँ पे होता है अप्रॉक्सीमेटली 5 एम एल हमारा होता है 5 एम यहाँ NaOH उसके अंदर होता है और इसके अंदर हमारा अप्रॉक्सीमेटली 5 एम एल एक तरह से वाटर होता है। उस एक तरह से बीकर में जिसके अंदर हमारा ये दोनों चीज़ें हैं उसमें अब हम लोग यहाँ पे आर्सेनिक ट्राईऑक्साइड को यहाँ पे ट्रांसफ़र कर लेते हैं। तो अब हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं कि इसको हल्का सा करते हैं, वो स्विर्ल करते हैं और इसके अंदर आर्सेनिक ट्राईऑक्साइड को अच्छे से हम लोग वो डिज़ोल्व कर लेते हैं। तो इस कंडीशन में हम लोग क्या करते हैं कि जो भी हमारा वहाँ पे बीकर है लेते हैं और इस तरह से गोल गोल वहाँ पे वो घुमाते हैं, इसको हम लोग कहते हैं वो स्विर्ल, और इससे हम लोग जो हमारा आर्सेनिक ट्राईऑक्साइड है उसको अच्छे से यहाँ पे डिज़ोल्व कर लेते हैं। तो अब जब हमारा आर्सेनिक ट्राईऑक्साइड इसमें कम्प्लीटली डिज़ोल्व हो जाता है उसके बाद में हम लोग इसका जो एक तरह से वॉल्यूम है वो यहाँ पे वो 200 ml तक वाटर को यूज़ करके यहाँ पे इसका वॉल्यूम हम लोग यहाँ पे मेडअप कर लेते हैं। तो इस कंडीशन में अब हम लोग इस प्लेस पे क्या करते हैं कि इसमें हम लोग अप्रॉक्सीमेटली यहाँ पे एक तरह से 30 ml जो हमारा सल्फ्यूरिक एसिड है उसको इसके अंदर हम लोग ऐड करते हैं। यहाँ पे हम लोग एक तरह से 0.15 ml ऑस्मिक जो हमारा एसिड होता है उसको इसके अंदर हम लोग यहाँ पे ऐड करते हैं और अप्रॉक्सीमेटली 0.1 ml के आसपास इसके अंदर हम लोग जो होता है फेरोइन सोल्यूशन उसको अब हम लोग इसके अंदर यहाँ पे ऐड कर लेते हैं। अब हम लोग इसका यहाँ पे Titration स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे जो हमने प्रिपेयर किया था Ceric Ammonium Sulphate का हमारा 0.1 एम का जो था वहाँ पे सोल्यूशन, उससे हम लोग अब इसका Titration यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए हम लोग इसमें एक तरह से इसको इसमें यहाँ पे स्लोली स्लोली हम लोग ऐड करते हैं और तब तक ऐड करते हैं जब तक कि इसका जो होता है पिंक कलर वो हमें यहाँ पे एक तरह से पेल ब्लू कलर का चेंज होते हुए देखने को प्राप्त नहीं होता है। तो जब ये हमारा जो कलर है वो यहाँ पे एक तरह से पिंक से ब्लू में वहाँ पे चेंज हो जाता है तो ये हमारे Titration का सिंपली एंड पॉइंट वहाँ पे कहलाता है। तो अगर हम लोग यहाँ पे इक्विवेलेंट जो फैक्टर होता है उसके बारे में बात करते हैं तो इस कंडीशन में क्या होता है, यहाँ पे each M L of 0.1 M ceric ammonium sulphate is equivalent to the 0.004946 gram of the arsenic trioxide के ये यहाँ पे इक्विवेलेंट होता है। तो इस तरह से हम लोग यहाँ पे Ceric अमोनियम जो सल्फेट का हमारा सोल्यूशन था उसका हम लोग आर्सेनिक ट्राइऑक्साइड को उपयोग करके यहाँ पे Standerdization इस तरह से यहाँ पे कर सकते हैं। अब हम लोग इसके यहाँ पे एप्लीकेशन के बारे में बात कर लेते हैं। जो हमारा होता है वो cerimetry Titration, उसके यहाँ पे क्या-क्या एप्लीकेशन है। तो अगर हम लोग इसके बारे में इस प्लेस पे यहाँ पे बात करते हैं तो ये जो हमारा Titration है इसको यहाँ पे उपयोग करके हम लोग यहाँ पे इतनी जो हमारी वो चीज़ें हैं और भी चीज़ें हैं उनका यहाँ पे वो डिटर्मिनेशन करते हैं। इसमें हमारा यहाँ पे आयरन आ जाता है, ऑक्सलेट आ जाता है, वो टाइटेनियम है, हमारा यहाँ पे क्रोमियम है, जो हमारा वो लेड होता है, एच टू ओ टू होता है, हमारा कॉपर होता है, हमारा यहाँ पे एक तरह से वो टार्टरिक एसिड है, हमारा यहाँ पे बेंजोइक एसिड है, और सब ये आपकी जितनी भी चीज़ें हैं इनका यहाँ पे एक तरह से डिटर्मिनेशन करने के लिए हम लोग यहाँ पे वो cerimetry Titration को उपयोग करते हैं। तो इस वीडियो में हम लोग यहाँ पे जो आयरन है उसको किस तरह से इस मेथड को उपयोग करके यहाँ पे डिटरमाइन करते हैं उसके बारे में डिटेल में बात करेंगे। तो अब हम लोग बात कर लेते हैं about the determination of the iron वो percentage in the ferrous gluconate. तो जो हमारा यहाँ पे होता है फेरस ग्लूकोनेट, उसमें आयरन का जो हमारा परसेंटेज है उसको इस मेथड को उपयोग करके हम लोग किस तरह से डिटरमाइन करते हैं उसके बारे में अब हम लोग डिटेल में बात करेंगे। तो अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं अबाउट the जो हमारा होता है यहाँ पे फेरस ग्लूकोनेट है, उसके अंदर हमें जो हमारा आयरन है वो यहाँ पे एक तरह से एफ ई टू के फॉर्म में भी देखने को प्राप्त होता है और ये यहाँ पे एफ ई थ्री के फॉर्म में भी हमें देखने को प्राप्त होता है। तो इस कंडीशन में अपना जो हमारा डायरेक्ट Titration है उसको स्टार्ट करने से पहले हम लोग इस प्लेस पे जो भी हमारा आयरन यहाँ पे एफ ई थ्री प्लस के फॉर्म में होता है उसको यहाँ पे हम लोग करते हैं वो रिड्यूस कर लेते हैं in the form of the F E two plus के फॉर्म में। सबसे पहले हम लोग यहाँ पे वो रिड्यूस कर लेते हैं और उसके लिए हम लोग यहाँ पे एच टू एस ओ फोर को या जिंक को यहाँ पे उपयोग करते हैं। तो इसको यहाँ पे उपयोग करके हम लोग यहाँ पे सबसे पहले वो हमारा एक तरह से मतलब हम कह सकते हैं कि आयरन जो कि Fe3+ के फॉर्म में है उसको वहाँ पे Fe2+ के फॉर्म में रिड्यूस करने का सबसे पहले काम करते हैं। तो अब क्या हुआ कि अब जो हमारा यहाँ पे है सोल्यूशन उसके अंदर Fe2+ ion सी हमें देखने को प्राप्त होंगे। अब हम लोग देख लेते हैं कि इस कंडीशन में हमारी जो रिएक्शन है वो किस तरह से यहाँ पे होती है। तो अब जो हमारा यहाँ पे एक तरह से वो सोल्यूशन है उसके अंदर हमें Fe2+ जो हमारा आयरन है वही देखने को प्राप्त हो रहा है। तो जब इसका यहाँ पे ऑक्सीडेशन होता है तो फिर ये यहाँ पे Fe3+ के फॉर्म में यहाँ पे कन्वर्ट होता है और ये यहाँ से अपने अंदर से इलेक्ट्रॉन को रिमूव करता है। तो ये जो हमारा होता है इलेक्ट्रॉन, ये हमारा जो होता है वो Ce4+ है उसके साथ में रिएक्ट करता है और इस कंडीशन में ये इसको यहाँ पे करता वो है वो रिड्यूस करता है और ये यहाँ पे इसको Ce3+ के फॉर्म में लेके आता है। तो आसान तरीके से कह सकते हैं कि जो भी हमारा वहाँ पे Fe2+ था उसने जब उसका ऑक्सीडेशन हुआ तो उस कंडीशन में वहाँ पे हमें एक तरह से इलेक्ट्रॉन वहाँ से लिबरेट होते हुए देखने को प्राप्त हुआ और वो जो इलेक्ट्रॉन वहाँ पे हुआ वो लिबरेट हुआ, वो अब हमारा जो इस प्लेस पे वो सेरिक आयन है Ce4+ ion है उसके साथ में रिएक्ट करेगा और ये यहाँ पे उसका करेगा वो रिडक्शन करेगा और इसको फिर ये यहाँ पे Ce3+ के फॉर्म में कन्वर्ट करने का यहाँ पे काम करेगा। तो अब हम लोग यहाँ पे इसके प्रोसीजर के बारे में बात कर लेते हैं कि किस तरह से हम लोग जो हमारा होता है यहाँ पे फेरस ग्लूकोनेट है उसमें आयरन का जो परसेंटेज है किस तरह से हम लोग यहाँ पे डिटरमाइन करते हैं। तो इस कंडीशन में हम लोग क्या करते हैं कि जो हमारा होता है यहाँ पे फेरस ग्लूकोनेट है उसका अप्रॉक्सीमेटली 0.5 ग्राम हम लोग सबसे पहले यहाँ पे उसका वेट कर लेते हैं उसको। फिर हम लोग यहाँ पे ऐसे एक तरह से कोनिकल फ्लास्क में वो लेते हैं जिसके अंदर यहाँ पे होता वो है वो 70 एम एल हमारा यहाँ पे वाटर होता है, इस प्लेस पे हमारा होता है वो 75 एम एल हमारा यहाँ पे एक तरह से वाटर होता है और इसके अंदर हमारा अप्रॉक्सीमेटली जो है 15 M L H two S O four होता है। उसके अंदर हम लोग जो हमारा यहाँ पे है एक तरह से फेरस ग्लूकोनेट है उसको हम लोग यहाँ पे ट्रांसफ़र कर लेते हैं, उसके अंदर हम लोग इसको यहाँ पे ऐड कर लेते हैं और फिर उसको हम लोग अच्छे से वो डिज़ोल्व करते हैं और फिर अप्रॉक्सीमेटली 20 मिनट के लिए हम लोग इसको एक साइड में यहाँ पे रख देते हैं। तो हम लोग इसको यहाँ पे इतनी देर तक के लिए वहाँ पे रखते हैं कि जो भी उसका वहाँ पे कलर है वो वहाँ पे हमें कलरलेस हमारा सोल्यूशन देखने को प्राप्त हो। तो जब वो वहाँ पे कलरलेस हो जाता है तब हम उसके अ, उसका यहाँ पे जो फिल्ट्रेशन है उसको स्टार्ट करते हैं। तो जो भी हमारा हम लोग यहाँ पे फिल्ट्रेशन की प्रोसेस को करते हैं उसमें हम लोग यहाँ पे नंबर 4 का जो हमारा सिंटर्ड ग्लास फिल्टर होता है उसको यहाँ पे हम लोग उससे हम लोग ये जो सोल्यूशन है उसको यहाँ पे फिल्टर करते हैं। फिर हम लोग इस प्लेस पे वो CO2 free जो वाटर है उसको लेते हैं और फिर उससे उसको अच्छे से वॉश कर लेते हैं। तो जब ये हमारा यहाँ पे फिल्टर भी हो जाता है, वॉश भी हो जाता है। अब इसके अंदर हम लोग अप्रॉक्सीमेटली 0.2 एम एल जो हमारा होता है एक तरह से फेरोइन सल्फेट का सोल्यूशन है उसको यहाँ पे हम लोग ऐड कर देते हैं। अब जब हम इसको यहाँ पे ऐड कर देते हैं तो जो हमारा यहाँ पे प्राप्त होता है सोल्यूशन उसका फिर हम लोग यहाँ पे जो होता है Ceric अमोनियम हमारा सल्फेट है उसको उपयोग करके अब हम लोग इसका Titration स्टार्ट करते हैं। तो जब हम लोग इसका Titration करते हैं तो Titration हम लोग यहाँ इसका एक तरह से तब तक करते हैं जब तक कि इसका जो ऑरेंज एक तरह से कलर है वो हमें ग्रीन कलर का चेंज होते हुए देखने को प्राप्त वो नहीं होता है। तो जब ये हमारा यहाँ पे ग्रीन कलर का हो जाता है तो ये इस चीज़ को इंडिकेट करता है कि अब हमारे Titration का एंड पॉइंट यहाँ पे आ चुका है। तो इस कंडीशन में हमारा वो कितना वो Ceric Ammonium Sulphate है वो यहाँ पे कंज्यूम हुआ एंड पॉइंट तक आने के लिए। उससे फिर हम लोग जो भी हमारा आयरन है उसकी जो कंसंट्रेशन है उसका जो परसेंटेज है वो हम लोग यहाँ पे वो डिटरमाइन कर लेते हैं। तो I think so जो हमारा होता है वो cerimetry वो आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर अभी भी कहीं कोई कंफ्यूजन है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। इस टॉपिक का पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसे ही वीडियोज़ को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और हमारे ऐप को भी इंस्टॉल करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you.